आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
परिवार परामर्श केंद्र में रविवार को 34 मामलों में फरियादियों को बुलाया गया था, लेकिन 24 मामलों में काउंसलिंग की गई, जिसमें छह मामलों में समझौता करा पत्नी को पति के साथ भेजा गया।
छोटी छोटी बातों पर परिवार बिखर रहे हैं। ऐसे परिवारों को जोड़ने के लिए लंबे समय से पुलिस लाइन में कराई जा रही काउंसलिंग में रविवार को बिखरे छह परिवारों का समझौता कराया गया। आज के युग में पति पत्नी के बीच मोबाइल फोन शक की सुई बन गया है। शक में परिवार बिखर रहे हैं।
देखिए, ज़्यादातर विवाद तो इस तरह के हैं कि पति और पत्नी आपस में कहीं ना कहीं मोबाइल्स को लेकर शक करते हैं और हालाँकि उनके अंदर कुछ भी नहीं होता, फिर भी वो एक शक के बिना पर एक दूसरे से पसंद नहीं करते हैं। आज कुछ मामले ऐसे आए जिसमें आपस में एजुकेशन को लेकर लड़की कम पढ़ी हुई है, लड़का ज़्यादा पढ़ा हुआ है, तो एक जो मेंटलिटी होती है, मेंटलिटी लेवल होता है दोनों का, उसको लेकर विवाद था।
पुलिस लाइन सभागार स्थित परिवार परामर्श केंद्र में रविवार को 34 मामलों में फरियादियों को बुलाकर काउंसलिंग की गई। इसमें अधिकांश महिलाएँ पति के साथ परिवार से अलग रहने की जिद कर रही थीं। इसमें शक होने पर पति पत्नी एक दूसरे पर अवैध संबंधों के आरोप भी लगाने से पीछे नहीं है। रविवार को 24 मामलों में काउंसलिंग की गई, जिसमें छह मामलों में समझौता करा पत्नी को पति के साथ भेज दिया गया। इसके साथ ही दो मामलों में मुकदमा लिखने की प्रक्रिया की गई।
मैं आज ही अभी एक केस सॉल्व करके निकली हूँ जिसमें कि लड़की किसी भी तरीके से खुलकर कह रही है कि नहीं, मैं इनके साथ नहीं, उसको मैंने समझाया हर तरीके से। महिला होने के नाते मैंने उसको एक अकेले में बैठा के उसको काउंसलिंग की हर तरह से। कहते हैं कि हमारे भारत में पूरा जीवन एक ही आदमी के साथ बिता देते हैं और विदेशों में तो हालाँकि ये परंपरा नहीं है, लेकिन हमारे भारत में पूरा जीवन एक ही आदमी के साथ इन्हीं शर्तों पर निभा देते हैं। तो उस चीज़ों को लेकर मैंने उसको समझाया और वो किसी हद तक राज़ी भी हुई और जाने को तैयार भी हुई और गई भी है वो साथ में। तो यही सब मैंने उसको एक महिला के नाते उसको समझाया।
परिवार परामर्श केंद्र में ऐसे भी मामले देखने को मिले कि पति पत्नी को साथ रखने के लिए तैयार है, लेकिन पत्नी किसी भी सूरत में रहने को तैयार नहीं है। वे मुकदमा लिख पति को जेल भिजवाने की जिद पर अड़ी हुई थी। काउंसलरों के पुलिसकर्मी भी परिवार को जोड़ने के लिए समझाते रहे, लेकिन महिलाएँ अपनी जिद पर अड़ी रहीं। आखिर में फाइल बंद कर रिपोर्ट एसएसपी के पास रेफर कर दी गई। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।